So hey guys welcome back to a new video और इस वीडियो में बात करने वाले हैं एक नए most popular of features जो realme UI update आने के बाद आपको realme के सभी devices में देखने को मिल जाता है इन devices में आपको realme UI का support देखने को मलता है तो आज हम बात करेंगे app quick freeze के बारे में जो आपको battery के section में देखने को मलता है और जिन devices में आपको realme UI का support देखने को मिलेगा उन सभी devices में आपको app quick freeze का support देखने को भी मिलेगा So app quick freeze है क्या और साथ में battery section आपको कुछ tips भी देने वाला हूँ तो अभी से इस वीडियो का like कर देना और इस चैनल को subscribe के bell icon प्रस कर देना जाकि आपको ऐसी वीडियो में मिलती रहें तो यह करते हैं बिने टाम विश्ट करते हूँ इस देखने को मिलता है बैटरी के section में आपको बता दू अवाउट phone Realme 2 Pro devices यूज कर रहा हूँ Realme UI मैंने अपडेट कर लिया है और जिस उसर को Realme UI का अपडेट नहीं मिला जाकर के मेरी ओल्ड वीडियो को देखे लाना मैंने पूरी installation process आप लोगों को बताई हुई है अब बात तरने इस features के बारे में तो friends आज हम कुछ और topics भी हम कबर करेंगी Realme 3 Pro, Realme 5 Pro, Realme XT, Realme X and XT and Realme X2 and X2 Pro में Realme 2 Pro Devices है और चलते हैं बैटरी के section में तो यहां पर भाई लोग आपको देखने को मलता आप की फ्रीज का features तो mostly popular features है और यह feature है क्या आपको बता दूं तो आप लोग देखे reduce idle background app power uses जो आपकी जो भी application जैसे आप PUBG gameplay करते हो और यहां से बीच में ऐसे cut कर देते हो और recent में वो आपकी gameplay होता रहता है याई आपकी recent application चली हुई है तो अभी अगर आप लोग देखे मेरी setting और photos चले हुए है तो यह battery चंजब्ट करते हैं background में तो उसी को off करने के लिए यहां पर अगर आपकी battery backup आपको अच्छा करना है तो इस features को हमेशा on रखना मैं आपको इस features को on रखने का recommend करता हूँ ताकि आपकी battery backup यहां पर increase हो अगर आपका यह features होगा तो आपकी कोई भी application या आपका कोई भी setting background में data आपका जो battery data है वो चंजब्ट नहीं करेगा और आपको एक अच्छी good battery देखने को मिलेगी तो मैं आपको इस features को enable कर लो और मैं भी enable कर लेता हूँ ताकि आपके battery backup आप लोगों को अच्छा देखने को मिले आपकी जो भी battery आप ज्यादा कंजब्ट करती है उसके ओबर तो आपको रखना ही रखना है बाकि आप लोगों की मर्जी और अब बात करें realme 3 pro and realme 5 pro में कब देखने को मिलेगा तो भाय दोग आपको बता दू realme 3 pro और real 5 pro में इंडिया में आपको जो भी माई 2020 का update आएगा उसमें ये features देखने को मिल जाएगा और Realme X और XT में यह features आपको शायद इसी update में देखने को मिल जाए बट Realme X में आपको यह update देखने को मिल गिया है और बात करिéis Realme X2 और X2 में आपको यह update पहले से ही मेलता जाए जबसे Realme UI आयए है और Realme X2 Pro में आपको भी उसी टाइम से देखने को मलता है जब से Realme UI आया है So I hope Friends वीडिया को पसंद आया होगा वीडियो पसंद आया तो इस वीडियो को लाइक किरना और चैनल को सब्सक्राइर बैल आइकन प्रस कर लेना मिलते है नेक्स वीडियो में आपको वीडियो का असल लगा मुझे को मेंटर की बता देना